माँ के दूध में बहुत ही पोषण होता है, ये तो आप जानते ही हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि माँ का दूध न सिर्फ उसके बच्चों के लिए बल्कि एक वयस्क के लिए भी उतना ही पोषण युक्त होता है। ये सुनकर भले ही आप चौंक जाएं, लेकिन एक बेटी के दूध ने उसके पिता की जान बचा ली है। स्वीडन की एक प्रोफेसर ने ये दावा किया है कि breast milk से cancer का इलाज संभव है। research के मुताबिक breast milk में Hamlet नामक पदार्थ पाया जाता है, जो tumor cells को नष्ट करने में सहायक है। Catherinea बताती हैं, 2017 में छियासठ साल के एक बुजुर्ग cancer से पीड़ित था। जब ये बात उनकी 30 साल की बेटी Jill को पता चली तो पिता को खोने के डर से वो अंदर ही अंदर टूट गई। Jill को breast milk के शोध के बारे में पता था। वहीं जब उसने ये बात अपने परिवार से शेयर की तो उन्हें लगा वो मजाक कर रही हैं। दूसरी तरफ उसे ये भी डर था कि उसके पिता उसका breast milk नहीं पिएंगे। किसी तरह उसने अपने पिता को समझा बुझाकर breast milk देना शुरू किया और आज उसके पिता सही सलामत हैं। स्वीडन की एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर Catherinea स्वानबोर्ग कई सालों से इस पर research कर रही हैं। Catherinea ने बताया, tumor cells को नष्ट करने के लिए Hamlet एक जादुई रूप में काम करता है। cancer रोगियों पर इसका परीक्षण किया जा चुका है, जिसका परिणाम काफी अच्छा और आश्चर्यचकित कर देने वाला था। बेटी के इस प्रयास की खबर इंटरनेट पर खूब वायरल हो रही है। एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर Catherinea स्वानबोर्ग कई सालों से इस पर research कर रही हैं। Catherinea ने बताया, tumor cells को नष्ट करने के लिए Hamlet एक जादुई रूप में काम करता है। cancer रोगियों पर इसका परीक्षण किया जा चुका है, जिसका परिणाम काफी अच्छा और आश्चर्यचकित कर देने वाला था। बेटी के इस प्रयास की खबर इंटरनेट पर खूब वायरल हो रही है और आश्चर्यचकित कर देने वाला था। बेटी के इस प्रयास की खबर इंटरनेट पर खूब वायरल हो रही है, पर खूब वायरल हो रही है, है।